दोस्तों बीते दिनों गुजरात में लोकसभा के तीसरे चरण का मद्दान हुआ जिसमें 25 सीटों पर वोटिंग हुई लेकिन अपने मताधिकार का प्रयोक कर एक वोटर ने पूरे देश के लोगों का दिल जीत लिया दरसल सोशल मीडिया पर एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें एक दिव्यांग शक्स अपने हाथ न होने के कारण पेर से वोट देने मत्दान केंदर पहुचा पतादे इस शक्स का नाम अंकित सोनी है और इन्होंने 20 साल पहले करण लगने के कारण अपने दोनों हाथ गवा दिये थे पतादे ये शक्स जब बिना हाथों के वोट देने मत्दान केंदर पहुचा तो वहां मोजूद अधिकारी भी दंग रह गए हाला कि इसके बाद अंकित ने अपने पेरों के अंगुठों में स्याही लगवाई और पेर से ही वोट दिया पतादे अब गुजरात ही नहीं बलकि पूरे देश में इस शक्स की हिम्मत और जजबे की खुब तारीफ हो रही है लोगों का कहना है कि लोग हाथ होने के बाद भी वोट देने नहीं जाते लेकिन अंकित ने पेरों से वोट देकर साबित कर दिया कि वो देश के सच्चे और जिम्मेदा नागरिक है तो दोस्तों वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि देश और दुनिया की तमाम अनोखी खबरे हम आपके लिए लाते रहें